तो मेरे जिगर के चलो यार, कैसे हो भाई लोग यार? आशा करता हूँ कि आप सभी एकदम बढ़िया होंगे, टनाटन होंगे और अपने अपने घर में सेफ होंगे। भाई लोग थंबनेल देख के तो आप समझ ही गए होंगे कि आज की वीडियो किस टॉपिक पे होने वाली है। तो भाई लोग आज की वीडियो होने वाली है परफेक्ट ड्रैग फॉर हेडशॉट। भाई लोग मैं आपका बिना टाइम वेस्ट किए आज की इस वीडियो में तीन ऐसी टिप्स एंड ट्रिक्स बताने वाला हूँ ना कि आपके हेडशॉट फ्री फायर गेम में सौ परसेंट लगेंगे। गारंटी के साथ कह देता हूँ, अगर जिसने भी ये तीन टिप्स एंड ट्रिक्स फॉलो कर ली ना, उसके हेडशॉट एकदम गॉड लेवल लगने वाले। तो भाई लोग बिना स्किप किए वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करना। तो आज के वीडियो बिना टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं। भाई लोग नंबर वन पे जो टिप्स है, मतलब कि आपको ड्रैग किस तरफ करना चाहिए, राइट साइड, लेफ्ट साइड या नॉर्मल ड्रैग। अगर आप नॉर्मल ड्रैग करोगे तो जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हो कि नॉर्मल ड्रैग करने पर हेडशॉट नहीं लग रहे मेरे। अगर यही मैं अगर ड्रैग के साथ करूँ, मतलब कि या तो लेफ्ट साइड ड्रैग करो या राइट साइड लेफ्ट, मतलब कि राइट लेफ्ट जो भी है किधर भी ड्रैग करोगे तो आपका हेडशॉट परफेक्टली लगेगा। मतलब कि देख सकते हो यार, मैं जैसे ही ड्रैग करके मारता हूँ तो वैसे मेरे हेडशॉट लग जाते हैं, बट नॉर्मली अगर मैं ड्रैग डायरेक्ट करूँ तो वैसा मेरा हेडशॉट नहीं लगता है। तो भाई लोग आपको क्या करना है, अगर आपका फायर बटन का साइज़ अगर आप थर्टी फाइव के अराउंड रखते हो या फिर सिक्सटी के अराउंड रखते हो तो आपका हेडशॉट परफेक्टली लगेगा। और आपको ड्रैग करना है, अगर आपको ड्रैग की आदत नहीं है तो आप ट्रेनिंग करो, कस्टम करो। कस्टम में भी मेरे को पता है आप दो दो बुलेट चलाते हो, आपको चलानी ओनली फॉर वन बुलेट। तो नंबर वन पे जो टिप्स थी यही थी कि राइट साइड में या लेफ्ट साइड में आपको ड्रैग करना है और परफेक्टली ड्रैग करना है। और सेकंड टिप्स ये है कि सेंसिटिविटी, आपकी मोबाइल की सेंसिटिविटी भाई लोग बहुत ही अच्छी होनी चाहिए। अगर आपकी मोबाइल की सेंसिटिविटी अच्छी नहीं है तो इसके लिए मैं आपको एक आइडिया देता हूँ कि आप डीपीआई थोड़ा सा बढ़ा सकते हो। मोबाइल थोड़ा सा ख़राब होगा पर थोड़ा सा डीपीआई लगाने में क्या जाता है अगर आपको अपना गेम इंप्रूव करना है। और फिर भी आपके हेडशॉट नहीं लगते हैं तो यहाँ पे डमी के सामने आइए और जिस गन से हेडशॉट मारना है पेल दीजिए बंदे को। भाई लोग यार मजाक कर रहा हूँ यार। अभी देखो यार दूसरी चीज़ हो गई। अभी तीसरे नंबर पे जो चीज़ आती है वो है कि आपके फायर बटन का साइज़, आपको अपने फायर बटन का साइज़ क्या रखना है। भाई लोग मेरे फायर बटन का साइज़ तो है फिफ्टी नाइन। अगर आपको फिफ्टी मतलब कि बड़े फायर बटन से थोड़ा तकलीफ होता है तो छोटा फायर बटन साइज कर सकते हो, मतलब कि फायर बटन साइज छोटा कर सकते हो। मैं पहले खेलता था twenty five fire button size पे, तब मेरा सेटिंग कुछ और था। आज मैंने अपना सेटिंग को थोड़ा सा डिफरेंट कर दिया, देख सकते हो। अगर आपको मेरी ये सेटिंग पसंद आ रही हो, मतलब ये गेम की सेटिंग कस्टम एचयूडी अगर आपको पसंद आ रही हो तो इसके कॉपी कर सकते हो सेम टू सेम, और आप भी अपना गेम प्ले एकदम परफेक्ट मतलब कि इंप्रूव कर सकते हो। भाई लोग देख सकते हो आपकी सेंसिटिविटी यहाँ पे ना फुल रखनी है आपको। आपको बहुत सारे बंदे बताते होंगे कि सेंसिटिविटी ये रखो कम ज़्यादा, आपको फुल रखनी है, कुछ नहीं करना, आपको सेंसिटिविटी फुल रखनी है। क्योंकि अगर आपने डीपीआई यूज की और फुल सेंसिटिविटी रखा तो भाई लोग आप किधर भी ड्रैग करोगे, कुल मिला के आपको ड्रैग करना है और ड्रैग करते आपका हेडशॉट पक्का लगने वाला है। देखो मैंने अभी सेंसिटिविटी अपनी फुल करी रखी थी और देखो फायर बटन का साइज भी मैंने आपको बता दिया क्या रखना है। और देखो मेरी हर एक गोली हेडशॉट लगेगी। भाई लोग थोड़ा बॉडी जरूर लगेगा पर हर एक गोली हेडशॉट लगेगी। भाई लोग आज की अगर ये तीन टिप्स, फायर बटन का साइज, सेंसिटिविटी और ड्रैग राइट साइड या लेफ्ट साइड किधर भी करोगे तो हेडशॉट पड़ेगा। भाई लोग आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना, और वीडियो जरा सी भी हेल्पफुल लगी हो ना तो लाइक कर देना एंड चैनल पर नए सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू भाई लोग।